कुरोना वाइरस को लेकर जिलापरशासन स्तर्ख हो गया है जिलापरशासन ने स्वास्ते सहित अन्य विभागों से बैटे करके कुरोना वाइरस से बचाब के लिए एतियातन कदम उठाना शुरू कर दिया है कुरोना वाइरस को लेकर जिलापरशासन स्तर्ख हो गया है जिलापरशासन ने स्वास्ते सहित अन्य विभागों से बैटे करके कुरोना वाइरस से बचाब के लिए एतियातन कदम उठाना शुरू कर दिया है इसी कड़ी में मेकलोड गंज और बीट पिलिंग जहां विदेशी परेटक आते हैं बहां सेल्फ डिकलेरेशन फर्म भेजे जा रहे हैं क्यूंकि चीन या चीन की यात्रा कर आने वाले विदेशी स्पेशल रिस्क में है टानडा मेडिकल कॉलेज में स्थापित आईसोलेशन बार्ड में स्वास्ते जांच की जाएगी करोना बाइरस से बचाव है तो देश के अंतरा स्ट्रिय एरपोर्ट पर तो हवाई यात्रा कर आने बाले लोगों की जांच की जा रही है जबकि कांगरा एरपोर्ट पर अभी तक ऐसी कोई व्यवस्था नहीं की गई है ADC जिला कांगरा रागप शिर्मा ने कहा कि मेकलोट गंज और बीट बिलिंग शितर में विदेशी आते हैं चीन के बुहान शहर से करोना वाइरस शुरू हुआ है बहां से लोग आ रहे हैं वो श्पैसल रिस्क में है क्योंकि उनसे दूसरी लोग इस वाइरस का शिकार हो सकत हैं भारत सरकार के निर्देशा अनुसार पीएची मेकलोट गंज को कांसलिंग सेंटर चिनित क्या है टीमसी को आइसुलेशन बाट के निर्देश दिये हैं मेकलोट गंज बीट बिलिंग शितर में जो भी होटल ब होमस्टे हैं वहाँ सेल्फ डिकलेरेशन फार्म भेजे जा रहे हैं जो भी पिछले 15 दिनों में विदेशी चीन यात्रा कर आया है फार्म में बोटिकलेर करेगा और इस संबन्द में स्वास्ते बिभाग को सूचित करेगा जिससे स्वास्ते बिभाग उसके आइसोलेशन बाट में चेकिंग करेगा एतियातन तोर पर हमने तयारि हैं उसके संबन्द में हमने एक प्राइटक सभी विभागों से की थी पिछले आपर सबता इसमें हमने मैकलोड गंज इलाके में और स्पेशली जो बीड़ बिलिंग को इलाका है जहां पर फॉरिनर्स आते हैं स्पेशली कोरोना वायरस जैसा की विदित है कि वुहान प्रा के दिशान निदेश के अनुसार और राजस सरकार के दिशान निदेश के अनुसार हमने कांस्लिंग सेंटर को मैकलोड गंज इस्टी को डेजिनेट किया हुआ है साथ में टांडा अस्पतार को निदेश दिये गए कि वहां एक आइसोलेशन वाड रखा जाए इसमें हम जि पंदरा दिन के अंदर गुहान प्रांथ चाइना या जो सौथी स्टेशन कंट्रीज उसको विजिट किया है तो वो डिक्लेर करेगा और ऐसे व्यक्ति को जो है वो है वो है वो है व्यक्ति को नोटिफाई किया जाएगा कि हमारे टिस्टिक सर्विलेंस ऑफिसर अपाइट हो और जहां पर बिलासपुर के जुखालक शेतर में पाकिस्तानी गुबारब और पाकिस्तानी सिक्का मिलने से फैली है देश्यत पूरा मामला क्या है ये हम बताएंगे आपको एक छोटे सेव टेक के बाद